I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
So hey guys, आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए होने वाला है जो लोग यूनिक फिशेस रखना पसंद करते हैं, कुछ यूनिक, कुछ मतलब अलग सा टाइप का फिशेस। सो गाइस, उसमें से एक है feather fish. Feather fish unique क्यों है? क्योंकि भाई जो feather fish है उसका बॉडी शेप किसके जैसा होता है? बर्ड्स लोग का फेदर जैसा, और वैसा मूवमेंट भी करता है। सो गाइस, feather fish रखना उतना ईजी भी नहीं है, उतना हार्ड भी नहीं है। सो गाइस, आज का वीडियो होने वाला है feather fish care के ऊपर। देखिए, बहुत कोई feather fish लाता है पर वो फीडिंग नहीं लेता है, पर फीडिंग क्यों नहीं लेता है वो आज का वीडियो में पूरा डिटेल्स में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होता है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, बेसिकली मैं पहले tank setup का बात कर लूँ। सो feather fish जो है they can grow up to two feet. So guys, आपको minimum of three point five या फिर फोर फीट एक्वेरियम देना उनके लिए बेस्ट होगा। टू फीट तक आराम से ग्रो कर जाएगा। और इसका टैंक में एक चीज़ आपको नेसेसरीली देना होगा जो कि है एक हाइडिंग प्लेस। हाइडिंग प्लेस देना मस्ट है, और एल्स कभी वो फीडिंग करना स्टॉप कर देगा। They need hiding place such as कोई आप लोग हंडी दे सकते हैं, या फिर कोई मतलब बड़ा सा केव्स टाइप दे सकते हैं, या फिर सबसे अच्छा बेस्ट होगा P V C pipe. P V C pipe थोड़ा छोटा काट के ला सकते हैं, ज़्यादा प्राइस भी नहीं पड़ेगा, वो दे सकते हैं। और गाइस, हो सके तो जिस टैंक में आप लोग फेदर रख रहे हैं उस टैंक में मैक्सिमम टाइम लाइट ऑफ रखिए, ये सबसे बेस्ट होगा। feather fish जो है अंधेरा में रहना पसंद करता है। आप लोग एक चीज़ देखेंगे, आप लोग जब लाइट जलाएंगे तो feather fish क्या करेगा, जो हाइडिंग प्लेस है टैंक में उसमें घुस जाएगा। पर जब आप लोग लाइट को ऑफ करेंगे उसी टाइम वो मूवमेंट करना शुरू कर देगा टैंक में। अगर बोलो टैंक मेट का बात, जो कि सेकेंड केयर में आता है टैंक मेट। टैंक मेट में क्या रख सकते हैं आप लोग, छोटा कैटफिश रख सकते हैं, लेपर्ड सपोज, कॉरी कैटफिश रख सकते हैं, उसके बाद जेब्रा डैनियोस, डिस्कसेस रख सकते हैं। डिस्कस सबसे बेस्ट होगा रखना, कॉम्बिनेशन में बहुत ही अच्छा लगता है, जो कि नॉन एग्रेसिव फिश है उन लोग के साथ आप लोग feather fish को आराम से रख सकते हैं। गाइस, अगर टेम्परेचर का बात करें तो आपको एस्टिमेट टेम्परेचर टैंक में रखना होगा twenty four to twenty eight, इससे ज़्यादा भी नहीं होना है, इससे कम भी नहीं होना है। और जो विंटर सीजन में आ, आता है उसमें हीटर मस्ट है, विदाउट हीटर feather fish एकदम हंड्रेड परसेंट मर जाएगा। सो गाइस, आपको feather fish को कैसे भी हो हीटर देना होगा। थर्डली जो पॉइंट मैं बोलना चाहता हूँ वो है फीडिंग। फीडिंग में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है feather fish को। आप जब नया टैंक में आएंगे वो फीडिंग जो है नहीं लेगा। तो मैं छोटा सा कुछ टिप्स बता देता हूँ। आप लोग फीडिंग में हो सके तो श्रिम्प का छोटा टुकड़ा दीजिए। अगर आप लोग वेजिटेरियन हैं तो ड्राई वर्म्स दीजिए, ब्लड वर्म दीजिए, ट्यूबी फ्लेक्स दीजिए जो एकदम नीचे सिंक कर जाए। अगर ये सब भी नहीं देना चाहते तो कुछ सिंकिंग पेलेट खरीद लीजिए, वो दीजिए। और क्या करना होगा, आप लोग हो सके तो उस टाइम में लाइट ऑफ कर दीजिए या फिर नाइट टाइम में फीडिंग कीजिए। मॉर्निंग में भी फीडिंग लेता है पर बहुत कम लेता है। मॉर्निंग में थोड़ा ऐसे नखरे करता है, नहीं लेता है फीडिंग, छुप जाता है जाके। हो सके तो नाइट टाइम पे फीडिंग दीजिए, सबसे बेस्ट होगा। छोटा टुकड़ा करके दीजिएगा तो आराम से फीडिंग ले लेगा। और गाइस और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, ये जो feather fish है ना, ये स्केललेस फिश है। मतलब जैसे आप लोग दूसरा फीडिंग फिश के ऊपर स्केल्स देखते हैं या फिर कोई और फिशेस के ऊपर स्केल्स देखते हैं, इसमें जो है स्केल्स नहीं होता है। तो आप लोग को मैं एक पॉइंट बोलना चाहता हूँ, आप लोग ये स्केललेस फिश के ऊपर रॉक सॉल्ट ज़्यादा यूज़ ना कीजिए, इन लोग का जो स्किन है वो बर्न कर जाएगा, इसलिए रॉक सॉल्ट यूज़ ना करना सबसे बेस्ट होगा। और मेडिसिन जो है बहुत ही कम यूज़ कीजिए, जितना रिक्वायर्ड है उतना ही यूज़ कीजिए। स्केललेस फिश है, देखने में भाई बहुत ही सुंदर लगता है। अगर आप लोग बिगिनर है, आप लोग को एक नज़र में पसंद आएगा, ये तो भाई गारंटीड है, कोई ऐसा बोल नहीं सकता feather fish देखने में बहुत ही ख़राब है, ऐसा कोई बोल नहीं सकता है। पर एज अ बिगिनर मैं ऑब्वियसली रिकमेंड नहीं करूँगा feather fish लेना, क्योंकि गाइस कुछ और दिक्कत नहीं होता, पर जो दिक्कत होता है मेनली वो है फीडिंग को लेकर, फीडिंग नहीं लेता है। और गाइस बहुत कोई कहता है क्या हाइडिंग प्लेस प्रोवाइड नहीं करता है, या फिर feather fish रखा तो बहुत सारा फिश से भरा दिया, एग्रेसिव टाइप फिशेस, तो बेसिकली क्या होगा, ये मर जाएगा। इसीलिए मैं बोलना चाहता हूँ ज़्यादा फिश ना रखिए और कुछ नॉन एग्रेसिव फिशेस रखिए, सबसे बेस्ट होगा डिस्कस के साथ रखिए। और गाइस ये जो इतना बड़ा होता है, इसलिए आपको टैंक में बहुत ही बड़ा बनाना होगा, ये पहले से आप लोग प्लान करके रखिए। Without that don't take feather fishes, क्योंकि गाइस ये एक दिन ना एक दिन ओवरग्रो कर जाएगा, तो बेसिकली आप लोग तब क्या करेंगे। और गाइस ये सोफिस्टिकेटेड फिश भी बोल सकता है, हार्डी भी बोल सकता है, वैसे मीडियम लेवल में है ये फिश। सपोज विंटर में अगर हीटर नहीं लगाएंगे तो मर जाएगा। और गाइस ये मॉन्स्टर कैटेगरी में तो नहीं आता, पर बहुत साइज में बड़ा हो जाता है। और इन लोग का लाइफ स्पैन जो है ट्वेल्व टू ट्वेंटी ईयर्स तक जाता है आप लोग का केयर के ऊपर, आप लोग अगर ठीक से केयर कर सके तो। और इसे black ghost knife भी बोला जाता है। इसका जो प्राइसिंग है रिसेंटली अभी जा रहा है तो two hundred to two fifty rupees पे। और जो छोटा साइज होता है बड़ा थोड़ा लेंगे, मतलब पाँच छः इंच का लेंगे तो लगभग जा रहा है four hundred to four fifty rupees pair, ऐसा जा रहा है feather fish का प्राइस। सो गाइस ये एक यूनिक फिश है, बहुत ही खूबसूरत देखने में होता है। मेरे पास भी था, पर मेरा जब प्लेटिस का बेबीज हुआ तब मैं बेच दिया था उसे, क्योंकि रखने का जगह नहीं था, मैं भी वो अटैक कर देता बेबीज़ को, इसलिए गाइस उसे मैं सोल्ड आउट कर दिया था। और गाइस फिर से लाऊंगा मैं फेदर, एक नया टैंक होगा बहुत ही जल्द। तो और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, ये फेदर का जो है ऑक्सीजन नहीं देने से भी चल जाएगा, क्योंकि गाइस ऑक्सीजन नहीं लगेगा। आप लोग सेटअप कैसे कर सकते हैं, सैंड दे सकते हैं, कुछ प्लांट्स लगा सकते हैं, ऐसे सेटअप कर सकते हैं। पर बोलना चाहता हूँ रॉक्स मत दीजिए, मतलब नीचे जो छोटा छोटा ग्रेबल्स होता है, बेटर टू से ग्रेबल्स जो होता है एक्वेरियम सजाने के लिए, वो चीज़ मत दीजिए, क्योंकि वो कोई भी फिशेस के लिए अच्छा नहीं होता है। बाकी और कुछ कीजिए, feather fish अगर रखना चाहते हैं ऑफकोर्स रख सकते हैं। ये जो आज पॉइंट बोले ये थोड़ा देख के चलिए, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगा फीडिंग को लेके। फीडिंग में लास्ट और एक बार मैं बोल देता हूँ, फीडिंग अगर दे रहा है तो नाइट टाइम में दीजिए पहले पहले। और जो है ये जो फूड बोला, shrimp, dry worm, blood worm, tubiflex, ये सब ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा होगा feather fish मैक्सिमम चांस होगा खा लेगा। उसके बाद आप लोग लेटर ऑन मॉर्निंग में स्टार्ट कर सकते हैं। एक बार अगर फीडिंग लेना शुरू कर देगा तो दिक्कत नहीं होगा, वही एक बार जब लेगा उस टाइम पे आप लोग को दिक्कत होगा। सो गाइस होप करता हूँ आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो ये वीडियो को एक लाइक करना, और ऐसा अगर और भी fish related, birds related, dogs related information पाना चाहते हैं तो क्या करना होगा आप लोग को तो पता है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना होगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना होगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तभी आप लोग को नोटिफिकेशन एकदम मिल जाए। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.